नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों बात करेंगे बाजार के ऊपर, क्या कल भी बाजार में होगी गिरावट या फिर निफ्टी उठ खड़ी होगी एंड दोबारा से आपको एक अच्छा सेशन दिखेगा कल के बाजार में, इसके बारे में जानेंगे। दोस्तों अमेरिका के बाजार में तो हम सभी ने देखा कि एक गिरावट के साथ क्लोजिंग मिली है फ्राइडे के सेशन में, लगभग 300 पॉइंट्स Dow Jones down close हुए एंड वहीं Nasdaq Index की बात करें तो लगभग 2% की गिरावट थी। ऐसे में कुछ स्टॉक्स भी आपकी फोकस लिस्ट में होने चाहिए कल के सेशन में, उन सबके बारे में आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूं मैं। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, एक एक करके सारे ट्रिगर्स को देखने की कोशिश करते हैं। दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं वो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरी वीडियो आप लोगों तक पहुंचे सबसे पहले। इनका ये वीडियो आपको पसंद आए, समझ आए तो प्लीज इसको लाइक कर देना ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको निफ्टी के कुछ लेवल्स बताना चाहूंगा जो आपको फोकस में रखने चाहिए। फ्राइडे के सेशन में हम लोगों ने काफी बड़ी एकदम प्रॉफिट बुकिंग देखी, लेकिन ये आई क्यों प्रॉफिट बुकिंग आप सभी को पता है, बट फिर भी मैं एक बार बता दूं, 18,000 के पास कोई भी खरीदना नहीं चाहता था। इनफैक्ट थर्सडे के सेशन में हम सभी ने एफ आई आई के जो फिगर देखे वो भी काफी ज्यादा खराब थे। लगभग 1700 करोड़ की कैश में बिकवाली एंड 3000 करोड़ की लगभग फ्यूचर्स में बिकवाली, कोई छोटा अमाउंट नहीं होता, बड़ा अमाउंट होता है, जिसके चलते फ्राइडे को हम लोग खुले ठीक ठाक ऊपर भी आए, लेकिन वहां पे खरीदने वाले लोग नहीं थे, यानी कि आप रिटेल इन्वेस्टर से लेके बड़ा इन्वेस्टर तक कोई खरीदने के लिए रेडी नहीं था। सबके माइंड में एक चीज चल रही थी कि ये लेवल पार नहीं होगा, एक या तो प्रॉफिट बुकिंग आएगी या गिरावट होगी। एंड सेकंड जो सबसे बड़ी चीज प्ले हुई उस दिन मार्केट में फ्राइडे को, वो ये कि जिसके पास पोजीशन थी वो काटने लगा, एंड जैसे ही उसने काटना स्टार्ट करा तो आप सभी ने मार्केट में गिरावट देखी एंड ये शार्प गिरावट थी। एंड एक चीज हमेशा याद रखना, जब भी शार्प करेक्शन होना तो वो शार्प बाउंस बैक देती है। लेकिन क्या ये गिरावट खत्म हो गई है, इसके बारे में बात करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको निफ्टी का अगर चार्ट में खोल के दिखाऊं तो लगभग लगभग ये निफ्टी 15,200 300 से चल रही है। अगर आप देखें 15,300 से कंपेयर करें 18,000 तक तो लगभग लगभग 2700 पॉइंट्स की रैली है। इस रैली में मात्र 2 या 3 बार हल्की हल्की प्रॉफिट बुकिंग आई है। पहली प्रॉफिट बुकिंग अराउंड अराउंड मैं बताऊं आपको जो लेवल आए स्क्रीन पे आपके सभी के सामने वो 16,200 के आए, जिसके बाद मार्केट 15,938, 900 तक आई, यानी कि ये कितनी आपने देखी ऊपर से गिरावट 300। फिर फिर मार्केट भागे एंड इस बार जो रैली आपने देखी वो 16,750 तक की रैली आई एंड उसके बाद फिर एक करेक्शन जहां पे हम सभी ने 16,450 तक, यानी ये भी ऑलमोस्ट 300 पॉइंट्स की थी। एंड दोस्तों 16,400 के बाद एक डिप भी नहीं आई है, ये फर्स्ट डिप है जो कि 18,000 से आई है। यानी अगर मैं 16,400 से भी देखूं तो 1,600 पॉइंट्स की वन साइडेड रैली है जिसमें एक भी करेक्शन आई नहीं। अगर ये करेक्शन 400-500 पॉइंट्स की हो जाए तो मार्केट के लिए बहुत हेल्दी होगा। यानी कि अगर ये निफ्टी आपको 17,600 या फिर 17,550 के पास मिले तो वो बहुत हेल्दी होगा। ये तो हो गई पूरे मार्केट की बात, लेकिन कितना गिर सकती है, कितना ऊपर जा सकती है, अब इसके बारे में बात करते हैं। दोस्तों पहली सपोर्ट रेंज निफ्टी के लिए अराउंड सिक्सटीन, सॉरी, 17,650 टू 17,700 के लेवल्स पे आएगी, यानी कि यहां से 50 से 100 पॉइंट से नीचे मुझे इससे ज्यादा गिरावट नहीं दिख रही है फिलहाल। एंड सेकंड थिंग, FIIs भी दोबारा बाइंग के मोमेंटम में आ चुके हैं। बस कल ही एक बिकवाली, सॉरी थर्सडे के सेशन में ही आपको सेलिंग फिगर आता हुआ दिखा। बाकी फ्राइडे का फिगर देखेंगे तो 1100 करोड़ की कैश में खरीदारी करी है, बट फ्यूचर्स में अभी भी ये हैवी बेच के गए हैं। लगभग 3000 प्लस करोड़ का माल इन्होंने फ्यूचर्स में सेल करा है एंड DIIs भी 1633 करोड़ का माल बेच के गए हैं। यानी DIIs भी नेगेटिव है, FIIs का फ्यूचर यानी कि आप कह सकते हैं डेरिवेटिव्स नेगेटिव है, कैश पॉजिटिव है। ओवरऑल देखा जाए तो आपको 50 से 100 पॉइंट्स की करेक्शन और दिख सकती है। अब इसी 50 से 100 पॉइंट की करेक्शन की बात करें तो SGX Nifty भी कुछ ऐसा ही संकेत दे रही है, लगभग 100 पॉइंट्स तक की कमजोरी। 17,658 के लेवल्स पे SGX Nifty क्लोजिंग देती हुई दिखी है। यानी कि अगर मैं आपके लिए रेंज निकालूं कल तो 17,600 से 17,700 के बीच में हमारे लिए सपोर्ट और बाइंग आ सकती है। ऊपर की बात करें तो दोबारा 17,800 850 तक हम लोग ऊपर में विजिट कर सकते हैं, लेकिन मेरा मानना यह है कि डिप में खरीदारी करें, जरूर करें। अभी ये ना सोचें कि अब तेजी खत्म दोबारा 15,000 जा रहे हैं, ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है। मैं आपसे फिर से कह रहा हूं, अगर 17,600 के आसपास आते हैं हम तो वो आपके लिए एक बाइंग मौका होगा। ये हो गई आपके लिए निफ्टी के लेवल्स। अब मैं आपके लिए कुछ संकेत के बारे में बात करूं तो देखिए, क्रूड ऑयल से अभी भी पॉजिटिव संकेत है क्योंकि क्रूड लगभग 1% डाउन ही बंद हुआ है। हमारा रुपये थोड़ा कमजोर होता हुआ दिखा है, लगभग 79.78 के लेवल्स पे क्लोजिंग आई है। ठीक है, वो चली रही है कमजोरी पूरे करेंसी मार्केट में, तो उसकी कोई वो नहीं है ज्यादा। अब बात करें कुछ स्टॉक्स के बारे में तो पहले तो सबसे ज्यादा फोकस में आजकल जो चल रहा है वो है अदानी पावर का शेयर। दोस्तों इसमें एक बड़ी खबर भी आई है। खबर ये है कि इसने डीबी पावर को खरीद लिया है लगभग 7000 करोड़ में, तो ये बहुत बड़ी खबर है। सेकंड, लोगों के इस टाइम फोकस लिस्ट में आईआरसीटीसी आया है। खबरों के सिलसिला कंटिन्यू जारी है। थर्सडे फ्राइडे दो दिन कंटिन्यू खबर आई, 10% स्टॉक भी भागा है एंड स्टॉक में अभी करीब करीब 735 के लेवल्स आपको क्लोजिंग बेसिस पे मिले। मेरे हिसाब से कोई अगर बिल्कुल ट्रेडर है, पोजिशनल भी, मतलब एक से दो दिन वाला ट्रेडर है, तो अभी वो वेट करे, कोई ट्रेड ना ले तो ज्यादा अच्छा है, क्योंकि इस टाइम सब बाइंग मोमेंटम में है, सब बाइंग के मूड में, एंड ये अपने आप में नेगेटिव हो जाता है। बात करें positional and medium term to long term तो बने रहे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, स्टॉक बहुत शानदार है।
तो आप यहाँ बने रह सकते हैं। सेकंड स्टॉक कहीं ना कहीं लोगों की फोकस लिस्ट में जो रहता है आजकल वो रहता है टाटा पावर। मेरे को लगता है कहीं ना कहीं वो स्टॉक आपके रडार पे होना चाहिए खरीदारी करने के हिसाब से। तो ये कुछ मेरे हिसाब से वीडियो है मेरी जो आपके लिए मैंने बनाई है निफ्टी के लेवल्स एंड कुछ स्टॉक जो आपके फोकस में होने चाहिए कल के सेशन में। होप आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.